मैं यहां पर साथ एक्सेसाइजेद बताने जा रहा हूँ जो इस प्रेसली बैक पेन को लेकर हैं बैक पेन और स्लेप डिस्क दोनों कंडिशन में जिसको सीवेर बैक पेन होता हो या माइल बैक पेन हो इन सारी एक्सेसेजेज को करके के back muscles को strengthen कर सकते हैं back के stiffness को दूर कर सकते हैं और back के जो भी problem है उससे छुटकारा पा सकते हैं तो अभी हमारे साथ है आशिना तो एक यह करेंगे और मैं इनके उपर instruction करूंगा तो लाइड़ा हूं आशिन head this side legs stretch hands under your thighs इसको तान आसन भी बोलते हैं योग में inhale and right leg up exhale exhale and hold 30 degree पर एक पैर को उपर उठाकर hold करेंगे five seconds तक hold करेंगे फिर down change exhale and hold hold for five seconds down ऐसे five five times हर एक leg से repeat करेंगे five five times और यदि normal condition में कर रहे हैं तो इसको दोनों पैर से आपको उठाना चाहिए और यदि normal back pain है यदि बहुत severe नहीं है तो दोनों पैर से एक साथ कर सकते हैं इस तरह से और hold करना है five to ten seconds तक 10 seconds 10 to 15 seconds कर सकते हैं यदि normal health condition है तो 15 to 20 seconds तक hold करेंगे एक बार दूसरा आशन है कंद्रा आसन दूसरी एक्सरसाइज इसमें भी क्या करना है नी को बेंट कर लेना है नीको बेंट करना है दोनों पैर को दोनों पैर को जैन्कल Rh CI ne रखना है दोनों पैरों के बीच में शोल्डर के बराबर गैप होगा नी को पैलल रखेंगे हाथ को थाइस के साइड में रखेंगे इनहेल करते हुए इनहेल और बट आप इनहेल करते हुए बट को उपर उठाएंगे दोनों पैरों के बीच में इतना गैप हो शोल्डर के ब गुट विद एक्जिलेशन दाउन पैर को थोड़ा और प्लोज में लेंगे अल्मोस्ट आपका नी 90 डिग्री पर आना चाहिए गुट यह बराबर पोस्चर है 90 डिग्री पर आपका नी बेल्ड होना चाहिए बहुत आगे नहीं लेना है और बहुत अंदर भी नहीं लेना है एक बार यह पोस्चर को होड़ करना चाहिए बैक मसल्स के इस्टैनिंग के लिए बहुत अच्छी एक्सेसाइज है तो इस तरह से दूसरा एक्सेसाइज था लेक्स स्ट्रेट अब तीसरी एक्सेसाइज है एक एक पैर से पॉन मुक्तासन करेंगे हाफ इनिलेशन और बें सकते हैं और फूल इस तरह से स्टेच करेंगे सिर को नीचे ही रखना है अब यदि माइल्ड बैक पैन हो थोड़ा बैक पैन हो लेक्स स्टेट और वेट आपका नॉर्मल है तो दोनों पैर से कर सकते हैं यदि बहुत ज्यादा बैक पैन हो तो सिंगल लेक से करिए और कम हो मैनेजबेल हो तो दोनों से कर लिए तो आपको और ज्यादा बेनिफिट मिलेगा लेक्स स्टेट अब यही नॉर्मल हेल्थ कंडिशन में करना है अब फिट्नेस को लेकर कर रहे हैं इसमें क्या करेंगे दोनों पैर को बेंड करेंगे अब इसको पूरा पॉन मुक्ताशन क करेंगे जैसे पॉलो करेंगे पॉन मुक्ताशन बना लेंगे अगयों नी प्रॉपर ली एंड चीन टुद नी इस तरह से स्टेश करेंगे और फिटीन टुटेंटी सेकंड और यह भी एक्ससाइज के फॉर्म में कर रहे हैं बैक्पेन को लेकर कर रहे हैं तो फाइज तो होल्ड करने कोशिज करिए हेड डाउं तो इस तरह से तीन एक्ससाइज हम लोगों ने बैक के ओपर किया टॉन टमी ऐसे बहुत सारी एक्ससाइज हैं जो मैं दिखा रहा हूं सिर्फ इतना ही नहीं है स्टेंडिंग में कर सकते हैं सिटिंग में कर सकते हैं लेकिन मैं यहां पर सिर्फ साथ एक्ससाइज करवा के दिखा रहा हूं हैंड अंडर यो थाइस पाम टर्न टॉर्स फ्लो इन्हेल और फुल योड वो एनी वन लेग अप एनी वन लेग अप और बहुत ज्यादा उपर नहीं उड़ाएंगे अल्मोस्ट शिक्टी डिगरी के आस पास में कि भी एक्सिलेशन डाउं कि अब कि यदि ज्यादा बैग पेंड होता हो तो काम उठाएंगे फिर इसको चाहिए तो इतने तक ही उठाएं वाप हर एक पॉसंट टूपसंट इस चीजे डिपेंड करती है कि इतना मतलब बॉड़ी वेट कैसा है बॉड़ी का कंडिशन कैसा है उसके अकॉर्डिंग तो आप इसका जो हाइट है कम ज्यादा कर सकते हैं और यदि नॉर्मल हेल्थ कंडिशन में कर रहा है तो दोनों पैट से करेंगे इंहल एंड पुल आप ये बैक मसल्स को स्टेंदेमनी के साथ साथ आपको एक आसन का योगा का भी पुरा बेनिफि इस तरह से जिनका वेट ज्यादा है जिन से इस इतना नहीं हो सकता वो क्या करेंगे डाउं एसे ये यह यदि ज्यादा हो और इतना आप नहीं कर पा रहे हो तो सिरफ इतना करेंगे इनहल एड टेंगे इतने पर ही रोल करेंगे 245-10 seconds तो कश्मिर करने की जरूरत नहीं तो पूरा होता है फिर तो कर भी नहीं नहीं पर आधे बहुत जादा बैक को स्टेश्न नहीं करना है हाफ में रहे और यदि नहीं होता है तो फॉड़ा से ने की कोशिशत लुए और इसके बार में बताने जा है 만 आपको बहुत ज्यादा पेन हो तो उस कंडिशन में अवाइड करिए और यदि नॉर्मल हेल्फ कंडिशन हो और कम बैक पेन हो तो उसमें आप कर सकते हैं तो नी को बेंड करेंगे यह डाइजेश्टी सिस्टम के लिए भी बहुत अच्छा एक्सरसाइज है गुट यह पॉफेक्ट शेप में हैं इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है हेल्फ कंडिशन अच्छा है इसलिए एकदम पॉफेक्ट लिए कर रहे हैं आप इतना कर पाएंगे जरूरी नहीं होगा आप अच्छा उपर उठाने के कोशिश करेंगे सिर्फ हल्का सा डाउं और फिर दूसरे से इस तरह से भी आप कर सकते हैं डाउं अब इसके बाद दो एक्सराइजेज ट्विस्टिंग के फॉर्म में हैं जो साइड अबलिक की मसल्स हैं जो साइड मसल्स हैं उसको लूज करने क यह अम सकती सरे अबलिक करेंगे यह सारी इसराइजर एकक्सराइज को इए और दूसरे पार लगा करने के और ऐसे चैंञे शोल्डर फ्लोर पर ही रहेगा शोल्डर उपर नहीं आना चाहिए इन्हेल विद एक्जलेशन एक्जल करते वे तुस्ट करेंगे अधा साइड यदि आपको बैक पेन है तो उस कंडिशन में 3-5 ताम्स रिपीट करेंगे 5-5 सेकंड्स होल्ड करेंगे इन्हेल करते वे सेंट और नॉर्मल हेल्स कंडिशन भी कर रहे हैं तो एक बार भी कर सकते 15-20 सेकंड्स होल्ड करने की कोशिश करेंगे अब दोनों पेरों को लगभग 1-1.5 फिट का एक गयप पर आपको रख लेना है फीट को और इस तरह से किस्ट करना है नीं के उपर एक फूट को रख लेंग अब दोनों नी को फ्लोर से टच करने की कोशिश करेंगे इनहील करते हुए सेंटर में एक्सेल करते हुए राइट नी फिर फ्लोर इस तरह से करेंगे अब इसमें थोड़ा सा ऐसा शिप्ट कर लेंगे कोशिश करेंगे यह टेस्ट की लाइन में नीं हो इस तरह से तो हर ब यहां भी जब कर रहे हैं इस बहार जो आप फॉलोग करके बैग पेंट से छुकारा पा सकते हैं आ पने थे एप्टनिश को इंप्रूब कर सकते हैं अपने हे Working को सक्झ है तो आप इसको फॉलो करिये रेगुलर बेसिस पर सुबह साम दोनों टाइम होना चाहिए नहीं तो एक काइम तो जरूर होना चाहिए आपको बैक पेंको क्योर करना चाहते हैं तो आप हेल्थ का बेने कुट लीजिए आपको कैसा लगा आपको कमेंट करके बताई थैंक यू बढ़ाई